देखिए, संविधान चलेगा और सीपीसी चलेगा। कुछ कारणों से आज का एसआरए का समय निकल गया है। तो कॉन्स्टिट्यूशन निकालिए, अनुच्छेद 16 चल रहा था। फिर एक बार आपका पाँच मिनट दोहरा कर और जहाँ से रुका था वहीं से आगे बढ़ाया जाएगा। और अभी आपका बेयर एक्ट बताया नहीं गया है, तो बेयर एक्ट आपका आज पूरा कर दिया जाए अनुच्छेद 16 का। और आपका अनुच्छेद 16 और 15 में अंतर लोग पूछ रहे थे, उसको भी आपका लिखवा दिया जाए, और आज उसको भी बता देते हैं। देखिए, एक बार फिर आपका शुरुआत करना पड़ेगा शुरू से। जहाँ तक अनुच्छेद 16 की बात है, आपका सरकारी सेवाओं में यानी कि जो राज्य के अधीन सेवाएँ हैं उसमें आपका जो अनुच्छेद 16 का क्लाज वन है ये बताता है कि उसमें राज्य के अधीन सेवाओं में आपका नियोजन और नियुक्ति के मामले में आपका सभी भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समता होगी, यानी कि बराबर का मौका दिया जाएगा। फिर आपका अनुच्छेद 16 का क्लास टू ये बताता है कि सात आधार बताता है और ये बताता है कि इन सात आधारों में से या इनमें से किसी भी आधार पर किसी नागरिक के प्रति विभेद नहीं किया जाएगा, यानी कि आपका सरकारी नौकरी देने में इन सात में से एक या एक आधारों पर कोई विभेद नहीं किया जाएगा। फिर क्लास तीन आपका बताता है कि संसद चाहे तो राज्य संबंधी अर्हता निर्धारित कर सकती है, यानी कि अगर संसद चाहे तो कानून बनाकर ये निर्धारित कर सकती हैं कि इस राज्य में इस राज्य का नागरिक ही, माने उस राज्य का व्यक्ति ही आपका सरकारी सेवाओं के लिए योग्य होगा। ये कानून राज्य नहीं बना सकते, याद रखिए, केवल कौन बना सकती है? संसद। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर संसद चाहे तो अगर ऐसा कानून बनाए कि मणिपुर में उदाहरण के रूप में केवल मणिपुर के लोगों को ही सरकारी नौकरियों में नियोजन और नियुक्ति में समता दी जाएगी तो ये कानून सही होगा, लेकिन राज्य ऐसा कानून बना नहीं सकते। यानी कि अगर एमपी ये <laughs> बनाए कि एमपीए डीपीओ का फार्म जो निकला है बाहरी लोगों को भरने नहीं दिया जाएगा, तो एमपी को ये पावर नहीं है। ये कानून कौन केवल बना सकती है ऐसा? संसद। और भाई तभी तो फार्म डाल रहे हैं दूसरे <laughs> राज्यों का, और दूसरे राज्य के लड़के लड़कियां भी आपका यूपी का भी फार्म डाल रहे हैं। ये आपका सतर्क रहना है। इसके बाद अनुच्छेद 16 का क्लास 4 हम शुरू किए थे और क्लास 4 में आपका पहला क्वेश्चन बताए थे कि सरकारी सेवाओं में रिजर्वेशन का बेस क्या है, यानी कि आरक्षण का आधार क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल बेस क्या है। तो आपका जवाब रहेगा अनुच्छेद 16 का क्लास 4। अनुच्छेद 16 का जो आरक्षण का जहाँ तक प्रावधान है, यह एक समर्थकारी प्रावधान है। आरक्षण देना या न देना ये राज्य का विवेकाधिकार है। चाहे तो राज्य रिजर्वेशन दे या देने से इनकार कर दे, लेकिन अगर राज्य रिजर्वेशन देता है तो उसे रिजर्वेशन के नियमों का पालन करना होगा। अगर राज्य ने रिजर्वेशन नहीं दिया है तो सरकार बाध्य नहीं कर सक, माने न्यायपालिका बाध्य नहीं कर सकती कि आप रिजर्वेशन दीजिए सरकारी सेवाओं में, लेकिन अगर देता है तो नियमों का क्या करे, पालन। अब इसमें आपका ये है कि आपका जो ये अनुच्छेद 16 का क्लास 4 है, इसमें दो तीन बातें महत्वपूर्ण हैं कि सरकारी सेवाओं में आपका नौकरियों में रिजर्वेशन के लिए दो पैमाना बताया गया है। पहला पैमाना आपका है कि वह जो वर्ग हो वह पिछड़ा वर्ग हो, <laughs> यानी कि आपका पिछड़ा वर्ग हो। और दूसरा पैमाना यह है कि राज्य राज्य के अधीन सेवाओं में उस वर्ग का सफिशिएंट यानी कि पर्याप्त प्रतिनिधित्व न हो। यानी कि जो मूल संविधान में हमारे प्रावधान था, वह रिजर्वेशन का जो प्रावधान था वह दो शर्तों के अधीन था। पहला ये था कि जो वर्ग जिसको हम रिजर्वेशन राज्य देगा वह बैकवर्ड क्लास हो, और दूसरा आपका पहलू ये है कि राज्य की सेवाओं में उसका जो प्रतिनिधित्व है, रिप्रेजेंटेशन है, वह पर्याप्त न हो, ये राज्य की राय में पर्याप्त न हो। तो पहले तो पिछड़ा वर्ग आयोग आपको देखना है कि पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन अनुच्छेद 340 के तहत यानी कि 340 के तहत राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और पिछड़ा वर्ग की रिपोर्ट पर कौन सा क्लास बैकवर्ड है इसका निर्धारण किया जाता है। राष्ट्रपति ने जिस वर्ग को पिछड़ा वर्ग घोषित किया है उस वर्ग उसको चुनौती हम न्यायपालिका में दे सकते हैं और न्यायालय अगर देखता है कि राष्ट्रपति ने जो घोषित किया है जिस वर्ग को पिछड़ा वर्ग, वह वास्तव में पिछड़ा नहीं है, तो न्यायपालिका ऐसे राष्ट्रपति के आदेश को या अधिसूचना को रद्द कर सकती है। यानी कि ये कह सकते हैं कि ये राष्ट्रपति द्वारा जो निर्धारित किया गया है ये आपका सही नहीं है और ये वर्ग बैकवर्ड क्लास में नहीं आता। तो अनुच्छेद 340। दूसरा, राज्य की सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व, इस पर हम आगे बढ़ेंगे। अब आइए आपका जो बताया गया था, सबसे पहले जो केस आपका दो केस याद रखिए, एक बालाजी बनाम मैसूर राज्य का और दूसरा देवदासन का। <clears throat> Balaji में पूछा गया है, बालाजी बनाम मैसूर राज्य के केस में दो तीन बातें आई थी। पहली बात ये आई कि जो जात, केवल जात के आधार पर रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। दूसरी बात ये आई कि रिजर्वेशन को की जो सीमा होगी वह आपका 50% से ऊपर नहीं होगी। ये क्वेश्चन आपका कई बार बना है कि सर्वप्रथम किस वाद में ये कहा गया कि आरक्षण की सीमा 50% से अधिक नहीं होगी। अगर ये क्वेश्चन पूछे और आपका सर्वप्रथम दे तो सर्वप्रथम किस केस में कहा गया? बालाजी। भाई याद करके जाइएगा।
बालाजी का भी केस आपका पूछा जाता है। और तीसरी महत्वपूर्ण जो बात आई कि पिछड़ा वर्ग को पिछड़ा और अति पिछड़ा में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। तीन आपकी बातें याद रखिए। फिर देवदासन का केस आता है और इसमें कहा जाता है कि जो कैरी फॉरवर्ड रूल है, ये हम बताएंगे अभी बेरक से, जो अग्रनय नियम है यह संवैधानिक नहीं है, यानी कि यह आपका असंवैधानिक है। तत्पश्चात आपका द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग आपका बीपी मंडल के अध्यक्षता में गठित किया गया। उसने सरकार को रिपोर्ट दी और उस रिपोर्ट के आधार पर आपका 50% रिजर्वेशन लागू किया गया सरकारी सेवाओं में, आपका 27% ओबीसी के लिए, एससी के लिए पन, आपका माने साढ़े उनचास परसेंट, एससी के लिए आपका 15% और एसटी के लिए साढ़े सात परसेंट। इसको चुनौती दी गई, तमाम लोगों ने दी, मुख्य रूप से इंदिरा साहनी थी और इंदिरा साहनी के बाद में आपका डिसीजन मैं बताया था और 10-12 पॉइंट हम बताए थे। अब उतना बताना संभव नहीं है, दो तीन मेन मेन पॉइंट हम बताते हैं कि अनुच्छेद 16 का जो क्लास 4 है वह 16(1 का अपवाद न होकर स्पेशल रूप है। दूसरा आपका बालाजी के निर्णय को उल्टा गया कि पिछड़ा और अति पिछड़ा में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता, लेकिन इंदिरा साहनी में कहा गया कि किया जा सकता है। बालाजी के एक निर्णय को बनाए रखा गया एक पॉइंट को, और फिर कहा गया कि सामान्यतः रिजर्वेशन की सीमा 50% से एबव नहीं होगी। फिर आपका बालाजी में कहा गया कि जात के आधार पर आरक्षण नहीं, तो इंदिरा साहनी में इस केस को पलटा गया, सेट साइड किया गया और कहा गया कि जाति के आधार पर भी रिजर्वेशन दिया जा सकता है, जाति भी एक वर्ग है, लेकिन कब? जबकि उस जाति के सभी लोग सामाजिक रूप से क्या हो, पिछड़े। भाई आपका आर्थिक और आपका शैक्षणिक नहीं, रिजर्वेशन का आधार क्या है? तो सामाजिक रूप से, सोशल रूप से उस जाति के सभी लोग क्या हों, पिछड़े, तब दिया जा सकता है।
फिर आपका कैरी फॉरवर्ड रूल को अवैध माना गया। फिर कहा गया कि प्रारंभिक नियुक्ति में केवल रिजर्वेशन दिया जाएगा, प्रमोशन में नहीं दिया जाएगा। आपका ये कहा गया इसमें। फिर आपका ये कहा गया कि जो क्रीमी लेयर में आते हैं, यानी कि जो एस सी, एस टी और ओ बी सी के लोग एक स्तर से ऊपर पहुँच गए हैं, उनके बाल बच्चों को यानी कि उनके पुत्र पुत्रियों को रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा, राज्य ये निर्धारित करें। इसके बाद आपका ये कहा, अंतिम में आपका देखा जाए कि जो टेक्निकल जो सर्विसें हैं या उच्च स्तर की सर्विसें हैं उसमें रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा। जैसे कि सेना का मामला है या वैज्ञानिकों की भर्ती का मामला है, देश की सुरक्षा का मामला है, या डॉक्टरी में जो आपका मास्टर ऑफ सर्जन यानी कि एमएस लोग करते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी के केस में कहा कि कुछ ऐसी सेवाएँ हैं जहाँ की रिजर्वेशन मान्य नहीं होगा। तो याद रखिए एमबीबीएस में रिजर्वेशन है, लेकिन उसके बाद कोई एमएस करना चाहता है तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उसमें आपका रिजर्वेशन नहीं होगा। यानी कि कुछ ऐसी सेवाएँ हैं जहाँ की रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता, तकनीकी और इत्यादि आधार पर, माने तकनीकी और इत्यादि सेवाएँ हैं। इंदिरा साहनी का केस हम बता चुके हैं डिटेल में। इंदिरा साहनी के केस के बाद आपका संविधान में कुछ संशोधन किए गए और वहीं आपका संशोधन देखना है और केस अब आगे बढ़ना है। एक लाइन और बता दिया जाए, उच्चतम न्यायालय ने ये कहा कि रिजर्वेशन की सीमा जनरली 50 परसेंट से ऊपर नहीं होनी चाहिए, लेकिन विशेष परिस्थितियों में 50 परसेंट से ऊपर हो सकता है, लेकिन राज्य को विशेष परिस्थितियों को साबित करना होगा। यानी कि आपका कह सकते हैं कि कौन सी ऐसी स्पेशल कंडीशन आ गई है कि आप 50 परसेंट से अधिक रिजर्वेशन दे रहे हैं। इसका उल्लंघन करते हुए तमाम राज्यों ने 60 परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी अस्सी परसेंट रिजर्वेशन दिया है और कोर्ट में तमाम विवाद अभी पेंडिंग है। यानी कि न्यायपालिका में तमाम विवाद पेंडिंग हैं जहां की रिजर्वेशन की सीमा 50 परसेंट से क्या हो गई है अधिक।
अब याची अगर याचिका दायर करता है तो राज्य को ये साबित करना पड़ेगा कि ये विशेष परिस्थिति थी, इसलिए हमने 50 परसेंट से ऊपर का रिजर्वेशन दिया है। यानी कि ये स्पेशल कंडीशन थी, इसलिए हमने ये रिजर्वेशन दिया है। ये किसको साबित करना पड़ेगा? स्टेट को। अब आइए इसके बाद देखा जाए, इंदिरा साहनी के केस के बाद आपका तमाम बातें आई। इंदिरा साहनी के केस में दो तीन बातें कही गई। पहला कहा गया कि प्रमोशन में रिजर्वेशन मान्य नहीं होगा। दूसरा ये कहा गया कि कैरी फॉरवर्ड जो रूल है, अभी हम बताएंगे, अग्र नया नियम है, ये मान्य नहीं है, इसमें भी 50 परसेंट की सीमा रहेगी, यानी कि जो भी आप सीटें रिजर्व करिए 50 परसेंट से अधिक रिजर्वेशन न हो। तो इंदिरा साहनी के में दिए गए कुछ आपका मने पॉइंटों को या कुछ डिसीजन को या कुछ बातों को सेट असाइड, प्रभावहीन या अपास्त कहिए या उलटने के लिए संविधान में संशोधन किया गया। अब क्या-क्या संशोधन किया गया, अब बेयर एक्ट निकाल लीजिए और बेयर एक्ट से और केस के माध्यम से भी चलेगा। देखिए आपका अब सोलह अनुच्छेद सोलह का चार अभी समाप्त हुआ। अब अनुच्छेद सोलह चार ए निकालिए और तब आपका इस पर बताया जाए क्यों जोड़ा गया, क्या कारण रहा। देखिए आपका अनुच्छेद सोलह चार ए निकाल लीजिए भाई। अनुच्छेद सोलह चार ए पहला क्वेश्चन आता है कि ये कब जोड़ा गया, तो आपका याद रखिए ये अनुच्छेद सोलह चार ए पहला क्वेश्चन ये आ सकता है कि ये कब जोड़ा गया, तो उसी पर लिख लेना चाहिए या तो बेयर एक्ट पर या अलग। सतहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे में जोड़ा गया, पहला क्वेश्चन, यानी कि 1995 है, सही है ना। सेवेंटी सेवनवे आपका अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1995 में इसे ऐड किया गया। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, ये संशोधन कब से लागू हुआ? तो 17 जून उन्नीस सौ पंचानवे से। 17 जून, उसको अंडरलाइन कर लीजिएगा क्योंकि आगे फिर संशोधन इसमें कराया जाएगा और ये डेट काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। तो कब से इसे अप्लाई माने आपका इन्फोर्स किया गया, तो याद रखिए छोटी छोटी बातें। 17 जून उन्नीस सौ पंचानवे यानी कि 17 जून 1995। अब क्यों जोड़ा गया ये पहले आपका बेयर एक्ट देखिए, तब इंदिरा साहनी का केस हम बताते हैं। देखिए, इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को एससी और एसटी के पक्ष में जिसका प्रतिनिधित्व राज्य की राय में राज्य के अधीन सेवाओं में पर्याप्त नहीं है, राज्य के अधीन सेवाओं में किसी वर्ग या वर्गों के पदों पर अनुवर्ती वरिष्ठता सहित प्रोन्नत के मामले में आरक्षण के लिए उपबंध करने से निवारित नहीं करेगी। तो जो ये अनुवर्ती वरिष्ठता सहित लिखा गया है, इस शब्द को कब जोड़ा गया? यानी कि अनुच्छेद सोलह चार ए में पुनः एक बार संशोधन किया गया और दो चार शब्द जोड़े गए। वह संशोधन कब किया गया? तो वह संशोधन आपका एटी फाइववां संविधान संशोधन 2001, यानी कि आपका फिर एक बार याद रखिए, इसको हम बता रहे हैं आपका। देखिए एकदम इतिहास से इसको पढ़ना है, माने आपका जो पढ़ना है इसमें एक इतिहास के साथ पढ़ना है। और देखिए इतिहास हम बता रहे हैं। पहला आपको इंदिरा साहनी के केस से उठाइए, इसमें आपका दो तीन बातें हैं और आपका एक दो तीन चार केस पढ़ने पड़ेंगे इस पर, और एकदम क्रम से हम शुरुआती दौर से चल रहे हैं चार एक को। इंदिरा साहनी के बाद में ये आपका बताया गया कि आपका प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा, रिजर्वेशन केवल प्रारंभिक नियुक्ति में ही दिया जाएगा। इंदिरा साहनी के इस बात को प्रभावहीन करने के लिए भारत की संसद ने अनुच्छेद 16 में एमेंड किया और सोलह चार ए एक नया खंड जोड़ा और ये स्पष्ट लिखा कि राज्य चाहें तो एससी और एसटी के लिए प्रमोशन में रिजर्वेशन दे सकता है। तो पहला यहाँ टेक्निकल क्वेश्चन आया कि प्रमोशन में रिजर्वेशन का प्रावधान किस वर्ग के लिए है? पिछड़ा वर्ग की अति पिछड़ा वर्ग की एससी और एसटी के लिए? तो केवल और केवल सतर्क रहिएगा, पिछड़ा और अति पिछड़ा के लिए नहीं। पहला क्वेश्चन केवल और केवल किसके लिए? एससी और एसटी के लिए। दूसरा नियम आइए। दूसरा नियम ये है कि एससी और एसटी को आपका प्रमोशन का लाभ कब दिया जाएगा, जबकि राज्य की राय में, राज्य के अधीन सेवाओं में उनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व हो कि पर्याप्त प्रतिनिधित्व न हो तो उनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व न हो। ठीक है, आपका प्रमोशन में रिजर्वेशन का प्रावधान हो गया और आपका सतहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा फिर आपका दो केस आया। एक केस आया भारत संघ बनाम वीरपाल सिंह, यानी कि union of India versus Veerpal Singh का केस आया उन्नीस सौ पंचानवे का। और आपका और दूसरा जो केस आया अजीत सिंह जनुजा, अजीत सिंह जनुजा वर्सेज आपका पंजाब राज्य, ये उन्नीस सौ छियानवे का। फिर याद रखिए, सुप्रीम कोर्ट में ने दो फैसला दिया, दो केस सतर्क रहेगा। पहला है यूनियन ऑफ इंडिया बनाम वीरपाल सिंह, ये उन्नीस सौ पंचानवे का है। और दूसरा आपका केस आया अजीत सिंह जनुजा, हाँ अजीत सिंह जनुजा बनाम पंजाब राज्य का, और ये केस आपका आया उन्नीस सौ छियानवे का। दोनों वादों में उच्चतम न्यायालय ने क्या निर्णय दिया, ये पहले देखिए। दोनों वादों में उच्चतम न्यायालय का यह निर्णय आया कि जो व्यक्ति, जो एससी और एसटी वर्ग के लोग सरकारी सेवाओं में आपका आरक्षण का लाभ पाकर प्रमोशन पा लिए हैं, अब समस्या ये आई कि वह जल्दी ऊपर के पद पर पहुँच गए हैं, तो क्या उनके साथ जो भर्ती हुए थे, क्या उन्हें इस आधार पर आपका वरिष्ठ माना जाएगा कि नहीं, सुपीरियर की कैटेगरी में रखा जाएगा कि नहीं, जो लोग उनके साथ क्या हुए थे भर्ती।
इन दोनों केसों में ये कहा गया कि भले ही एससी एसटी के लोग रिजर्वेशन के कारण प्रमोशन पा लिए हों, लेकिन प्रमोशन के बावजूद भी उन्हें वरिष्ठ माना जाएगा कि नहीं? नहीं माना जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट का दो केसों में क्या आया डिसीजन। इस निर्णय को प्रभावहीन करने के लिए भारत की संसद ने अनुच्छेद सोलह चार ए में एटी फाइववां संशोधन किया और 2001 में किया गया और ये लिख दिया गया कि जो एससी और एसटी वर्ग के लोग रिजर्वेशन के आधार पर प्रमोशन पाए हैं सरकारी सेवाओं में, उन्हें वरिष्ठता का लाभ मिलेगा। और वरिष्ठता का लाभ कब से मिलेगा? जब से प्रमोशन में आरक्षण का प्रावधान किया गया। यानी कि एटी फाइववां संविधान संशोधन 2001 में जोड़ा, माने जोड़ा जो गया और आपका जो प्रमोशन पा लिए हैं उन्हें क्या माना गया? वरिष्ठ। यह संशोधन आपका कब से लागू होगा? जिस तारीख से प्रमोशन में रिजर्वेशन का क्या कर दिया गया है? प्रावधान। तो बताइए कौन सी तारीख बताई गई थी जिस तारीख को? तो 17 जून उन्नीस सौ पंचानवे। तो एटी फाइववां संविधान संशोधन किस तारीख से प्रभावी हुआ? बैक डेट से। और डेट याद रखना है, फिर एक बार हम बता रहे हैं कौन सी डेट है? 17 जून उन्नीस सौ पंचानवे। अब आइए आगे बढ़ा जाए। अगला जो इसमें केस देखना अभी समाप्त नहीं हुआ, अभी एक केस और देखना है। और राजेश कुमार एवं अन्य बनाम उत्तर प्रदेश विद्युत परिषद का लास्ट केस है। यानी कि राजेश कुमार <coughs> राजेश कुमार का लास्ट केस है। उसके बाद सोलह चार बीस शुरू करेंगे हम। राजेश कुमार एवं अन्य बनाम, एक बार देखिए रिकॉर्डिंग।
देखिए आपका राजेश कुमार एवं अन्य बनाम उत्तर प्रदेश विद्युत परिषद का भी केस काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस केस में राजेश कुमार और अन्य लोगों ने आपका जो सोलह चार ए है उसको चैलेंज किया प्रमोशन में रिजर्वेशन को। राजेश कुमार एवं अन्य ने ये कहा कि एससी और एसटी को रिजर्वेशन प्रमोशन में तभी दिया जाता है, प्रोन्नत में तभी दिया जा सकता है जब दो शर्तों की पूर्ति हो, वह वर्ग एससी या एसटी में आता हो, और दूसरा शब्द लिखा है कि राज्य की राय में उस वर्ग का पर्याप्त प्रतिनिधित्व सरकारी नौकरियों यानी कि सरकारी सेवाओं में न हो। तो राजेश कुमार ने ये तर्क दिया कि ठीक है हजूर, ये वर्ग एससी एसटी में आता है, लेकिन सरकारी नौकरियों में इनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व है, अतः प्रमोशन में रिजर्वेशन न दिया जाए। तत्पश्चात सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को नोटिस जारी किया, उत्तर प्रदेश सरकार को भी, केंद्र सरकार को भी, दोनों लोगों को सुना गया और ये बता बताने के लिए कहा गया राज्य सरकार से और आपका केंद्र सरकार से कि बताइए कि एससी और एसटी के कितने लोग, कितने प्रतिशत लोग सरकारी सेवाओं में हैं, तब हम डिसाइड करें कि इनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व है कि नहीं। और सरकार से मांग करता रहा सुप्रीम कोर्ट, सरकार ने कभी भी ये आपका लिस्ट बताई ही नहीं कि कितना प्रतिशत लोग इस वर्ग के सरकारी सेवाओं में हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने एससी और एसटी का जो प्रमोशन में रिजर्वेशन है वह अवैध घोषित कर दिया, इसलिए कर दिया कि इनका इन्हें रिजर्वेशन तभी मिलेगा जब राज्य की राय में सरकारी सेवाओं में इनका उचित पर, पर, पर्याप्त प्रतिनिधित्व न हो। ये राजेश कुमार के केस में आया। अब समस्या ये आई कि जो एस सी एस टी वर्ग के लोग प्रमोशन का।
इसके बाद आपका ये मामला आया कि राज, अब ये समस्या आई कि जो लोग एस सी एस टी वर्ग के लोग प्रमोशन में रिजर्वेशन का लाभ पाकर और ऊंचे पदों पर पहुंच गए हैं, उनका क्या होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों पर छोड़ दिया कि राज्य चाहें तो उनको बैक करके उनको मूल पद पर ला दे या वैसे ही बने रहने दे। तो कई राज्यों ने वैसे ही बने रहने दिया। क्योंकि आपका यूपी में अखिलेश जी की सरकार थी तो इन्होंने क्या किया कि जितने लोग थे उनको मूल पदों पर जहां से वो प्रमोट हुए थे वहां लाकर रख दिया गया। तो अब जो अब ये है कि भाई आपका वर्तमान नियम क्या है। तो भारत की संसद में संविधान संशोधन प्रस्तावित है, अभी हुआ नहीं है, हो जाएगा तो हम बताएंगे। संविधान संशोधन अनुच्छेद सोलह चार ए में एक और प्रस्तावित है, जो ये शब्द लिखा गया है कि राज्य की राय में राज्य के अधीन सेवाओं में चाहे पर्याप्त प्रतिनिधित्व हो, माने पर्याप्त प्रतिनिधित्व हो तभी रिजर्वेशन दिया जाएगा प्रमोशन में। इस शब्द को ही चेंज करना है और दो शब्द जोड़ने के लिए आपका प्रस्तावित है संशोधन। वह शब्द ये है कि चाहे पर्याप्त प्रतिनिधित्व हो या न हो, बस इतना ही जोड़ना है शब्द। कौन सा शब्द? चाहे पर्याप्त प्रतिनिधित्व हो या न हो। लेकिन आपका संसद में विवाद उत्पन्न हो गया जैसे ही प्रस्तुत हुआ, आपका ये मैंने सपा ने जोरदार विरोध किया और कहा कि जब एस सी एस टी को प्रमोशन में रिजर्वेशन दे रहे हैं तो अनुच्छेद सोलह चार ए में आप ओबीसी यानी कि पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़े वर्ग को भी प्रमोशन में रिजर्वेशन दीजिए, तब हम इसका सपोर्ट करेंगे। और तमाम विवाद उत्पन्न हो गया, इसलिए अभी पेंडिंग पड़ा है और कोई आंदोलन भी नहीं किया गया ज़्यादा इस बारे में कि तत्काल संशोधन किया जा सके। तो वर्तमान स्थिति ये है कि संशोधन जब हो जाएगा और संशोधन में वही शब्द लिखना है, चाहे सफिशिएंट रिप्रेजेंटेशन हो या न हो। तो न हो का मतलब कि भले ही राज्य की राय में आपका हो यानी कि न हो, इससे कोई मतलब नहीं है।
अब आइए आपका अनुच्छेद 16 का खंड चार देखा, चार बी देखिए, निकालिए बेरेक्ट भाई आपका फिर। अनुच्छेद 16 का आपका जहाँ तक आपका चार बी की बात है, चार बी देखा जाए क्या कहता है। देखिए अनुच्छेद सोलह का आपका जो चार बी है वह कब जोड़ा गया, पहले तो ये देखना है। तो एटी वनवें संविधान संशोधन अधिनियम सन 2000 द्वारा इसे जोड़ा गया। यानी कि ये क्वेश्चन बन सकता है, पहला क्वेश्चन कि इक्यासीवें संविधान संशोधन अधिनियम सन 2000 द्वारा आपका अनुच्छेद सोलह चार बी जोड़ा गया। अब इंदिरा साहनी का केस फिर से आपको याद रखना है। इंदिरा साहनी के केस में कैरी फॉरवर्ड रूल को वैध तो घोषित किया गया, लेकिन ये कहा गया था कि जो रिजर्वेशन की सीमा होगी वह 50 परसेंट से उसमें भी ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो एक उदाहरण पहले देखिए और तब आपका खंड चार ख बताया जाए। उदाहरण देखिए, मान लीजिए सौ सीटें निकली, पचास परसेंट आपका अनारक्षित, सत्ताईस परसेंट आपका ओबीसी के लिए, पंद्रह परसेंट आपका एससी के लिए और लगभग साढ़े सात परसेंट आपका एसटी के लिए है। तो अब समस्या आई कि मान लीजिए कि एससी और एसटी के योग्य उम्मीदवार न मिलने के कारण इनकी सीटें वैकेंट रह गई, इनकी सीटें खाली रह गई। अब आपका जो देवदासन के केस में आया, अब समस्या देखिए तब वहाँ से उठाया जाए, देवदासन का उठाया जाए, फिर इंदिरा साहनी, फिर आपका एक एटी वनवा अमेंडमेंट और फिर सोलह आपका अनुच्छेद सोलह चार बी पढ़ाया जाए बेरेक्ट। पहले उदाहरण से समझिए। अब समस्या ये है कि जो पिछले साल एससी और एसटी की सीटें योग्य उम्मीदवार के न मिलने के कारण भरी नहीं जा सकी, अब उनको क्या अलग से विज्ञापित करके और केवल और केवल इन्हीं वर्गों के लिए वैकेंसी निकाली जा सकती है कि नहीं, ये समस्या आई। तो आपका देवदासन के मामले में कहा गया कि ऐसा संभव नहीं है। इंदिरा साहनी के मामले में कहा गया कि आप इनके लिए अलग से वैकेंसी निकालिए, लेकिन उसमें जो रिजर्वेशन दीजिए वह 50 परसेंट से ऊपर नहीं होना चाहिए। यानी कि 50 परसेंट सीटें भी अनारक्षित रखिए और 50 परसेंट जो बच रही हैं उन्हीं में इनको एडजस्ट करिए। इस निर्णय को प्रभावहीन करने के लिए भारत की संसद ने सन 2000 में 81वां अमेंडमेंट किया और ये प्रावधान किया गया कि पिछले वर्षों में जो सीटें इनकी नहीं भरी जा सकी हैं, उनको अलग से विज्ञापित किया जा सकेगा और अलग से उन्हें भरा जा सकेगा और जो रिजर्वेशन की सीमा 50 परसेंट वाली है, इन मामलों में अप्लाई होगी कि नहीं? अप्लाई नहीं होगी। अर्थात अगर इनकी 100 सीटें मान लीजिए इनकी खाली हैं तो अलग से स्पेशल जो आप चयन कहते हैं, विशेष चयन, विशेष वैकेंसी इनके लिए निकाली जा सकती हैं, पूरी सीटें रिजर्व की जा सकती हैं और केवल और केवल इन्हीं वर्ग वर्ग के लोगों द्वारा ये सीटें भरी जा सकती हैं। इसीलिए आप देखे होंगे कि कभी काल जो वैकेंसी निकलती है उसमें लिखा रहता है कि ये सामान्य चयन न होकर कैसा चयन है, विशेष। जैसे ही कहीं विशेष चयन लिखा रहे, इसका मतलब बैकलॉग की वैकेंसी है। इसका मतलब कि जो पिछली वैकेंसियां थी उसमें इस वर्ग के कुछ पद क्या रह गए, रिक्त। इसी को हम कहते हैं कैरी फॉरवर्ड रूल, अग्रनयन नियम। यानी कि पिछली जो पद नहीं भरे गए थे उनको अगले वर्षों में अलग से निकालकर पद भरे जा सकते हैं कि नहीं, भरे जा सकते हैं। और इसमें जो रिजर्वेशन की सीमा है कितना परसेंट, फिफ्टी परसेंट, वह अप्लाई होगा कि नहीं होगा, नहीं होगा। अगर सौ सीटें इनकी वैकेंट हैं पिछले सालों की, तो सौ सीटों सौ सीटों पर निकाल के वैकेंसी, और केवल किसके लिए वैकेंसी निकाली जा सकती है, एससी या एसटी के लिए। अब आपका बेयर एक्ट सही रहेगा। बेयर एक्ट अब पढ़ना सही रहेगा क्योंकि एकदम इतिहास से पढ़िए। देवदासन का केस, फिर हमने किसका बताया, इंदिरा साहनी, फिर आपका सोलह चार कौन सा जोड़वाया, बी, और क्या होता है अग्र, भाई किसी को न समझ में आया हो कैरी फॉरवर्ड रूल तो या अग्र नयन नियम या बैकलॉग की वैकेंसी या विशेष चयन, न आया हो तो बताइए, हम फिर एक बार बताएंगे। न आया हो तो एक बार इशारा करिए, दोबारा हम बताएंगे। तो वैसे खुद हम बता रहे हैं कि एससी और एसटी की जो वैकेंसियां रिक्त रह गई हैं क्योंकि उनके योग्य उम्मीदवार क्या हुए, नहीं मिले, उन वैकेंसियों को अलग से विज्ञापित किया जा सकता है और केवल इस वर्ग के लोगों के लिए विज्ञापित किया जा सकता है और भरा जा सकता है। अब आइए बेयर एक्ट की भाषा देखा जाए, आपका तब सही रहेगा। देखिए, इस अनुच्छेद की कोई बात, यानी कि अनुच्छेद 16 की कोई बात, किसी एक वर्ष में न भरी गई रिक्तियां जिसे उस वर्ष में आरक्षित किया गया था, अनुच्छेद खंड चार ए के उपबंधों के अंतर्गत आरक्षण के किसी उपबंध के अनुसार उस वर्ष में भरे जाने के लिए आरक्षित किया गया था, खंड चार ए के अंतर्गत पृथक रिक्तियां मानी जाएंगी और अगले वर्ष या वर्षों में भरा जा सकेगा। वही तो मैं बताया कि जो पिछली वैकेंसी में क्या हुआ, इनकी सीटें नहीं भरी जा सकी हैं, वह अगले वर्ष या अगले वर्षों में, यानी कि पाँच साल बाद भी वर्षों में भरी जा सकती हैं कि नहीं, भरी जा सकती हैं। और अगला पॉइंट है, किसी ऐसे वर्ग की रिक्तियों पर उस वर्ष की रिक्तियों के साथ जिनमें उन्हें भरा जाना है 50 परसेंट की सीमा के निर्धारण के लिए उस वर्ष की कुल रिक्तियों के आरक्षण पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी कि अगर इनकी रिक्तियां जो पिछले साल वैकेंट रह गई सीटें, अगर वह भरी जा रही हैं और 50 परसेंट की सीमा का क्या हुआ वायलेशन, तो उस पर विचार किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा? नहीं किया जाएगा। इसका मतलब कि अगर 50 परसेंट से रिजर्वेशन क्रॉस हो जाता है तो वह रिजर्वेशन वैध होगा, क्योंकि एक ऐसी वैकेंसी है बैकलॉग की या विशेष चयन न आए तो लिख लीजिएगा, इसको कहा जाता है कैरी फॉरवर्ड रूल, शुद्ध हिंदी में अग्र नयन नियम। भाई अग्र नयन नियम यानी कि आगे बढ़ाने वाला नियम, यानी कि जो पिछली वैकेंसियां क्या हुई हैं, नहीं भरी गई हैं।
लेकिन ये जो मामला है, चूँकि सोलह चार ए दे रहा है तो बताइए सोलह चार ए में आपका ओबीसी आता है कि केवल और केवल एससी एसटी आता है एससी एसटी। ये भी सतर्क रहना सबके लिए नहीं है कि किसके लिए है केवल एससी और एसटी। ये भी एक आइए अनुच्छेद सोलह का खंड पाँच देखा जाए। नहीं, एक और केस है भाई, देखिए आपका। लास्ट में केस तब अनुच्छेद सोलह का खंड पाँच देखा जाए। अब केस जो आया, आपका न, एम नागराज का केस आया और ये केस भी आपको पढ़ना है। एम नागराज बनाम भारत संघ का केस। इस वाद में ये जितने संशोधन किए गए थे, आपका सतहत्तरवां, फिर एटी वनवा, फिर आपका एटी फाइववां और अभी हम बताएँगे एटी टूवां। अभी आपका एक संशोधन नहीं बताया गया है और वह आपका बयासीवां, क्योंकि वह अलग अनुच्छेद में किया गया है तो ये अनुच्छेद जैसे ही समाप्त होगा उसको पहले बता दिया जाए, तब नागराज का केस बताया जाए। देखिए, सोलह पहले समाप्त हो जाए, पाँच और छः, तब अनुच्छेद तीन सौ पैंतीस हम पढ़ाएँगे और फिर नागराज का केस, तब आपका अंतर बताया जाएगा। अनुच्छेद सोलह का खंड पाँच देखिए, अनुच्छेद सोलह का खंड पाँच ये कहता है कि इस अनुच्छेद की कोई बात किसी ऐसी विधि के प्रवर्तन पर इफेक्ट नहीं डालेगी जो यह उपबंध करती है कि किसी धार्मिक या सांप्रदायिक संस्था के कार्यकलाप से संबंधित कोई पदाधारी या उसके शासी निकाय का कोई सदस्य किसी विशिष्ट धर्म का मानने वाला या विशिष्ट संप्रदाय का ही होगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये राज्य नियम बनाता है कि जो राज्य के अधीन सेवाएँ हैं, अगर वह धर्म से संबंधित हैं इत्यादि से, तो ऐसी दशा में उसका जो पदाधिकारी होगा वह किसी विशिष्ट धर्म का ही व्यक्ति होगा, तो ये नियम सही माना जाएगा। यानी कि धर्म के आधार पर विभेद किया जा सकता है, लेकिन कब? जब सरकारी सेवाएँ ऐसी हो जहाँ की धार्मिक कर्मकांड हो और किसी विशिष्ट धर्म का व्यक्ति ही उसको क्या कर सकता है, कर सकता है। जैसे अब उदाहरण एक दो देखना है, जैसे एक दो सबसे अच्छा उदाहरण मिलिट्री का मिलता है।
जहाँ भी आप सेना में जाइए तो सेना में आपका मस्जिद भी मिलेगी, मंदिर भी, गुरुद्वारा भी और आपका इत्यादि। अब ऐसी दशा में बाहरी लोग तो भाई जाकर पूजा पाठ कराएँगे नहीं <laughs> तो ऐसी दशा में उन मंदिरों या कह सकते हैं मस्जिदों या गुरु जो गिरजाघर हैं, वहाँ धार्मिक क्रियाकलाप करने के लिए आपका नियुक्ति होती है। तो अगर ऐसी दशा में मंदिर है तो पूजा पाठ हिंदू धर्म का ही कोई व्यक्ति कराएगा, ये राज्य अगर नियम बनाता है तो ये नियम सही होगा। मस्जिद है तो कोई मुस्लिम धर्म का व्यक्ति ही उसमें रखा जाएगा। आपका सरकार वेतन भी देती है, नियुक्ति होती है। जैसे जो मिलिट्री के कैंपस के अंदर है, पहला वारिस तो छोड़ नहीं देंगे कि कुत्ते बिल्ली और सुअर टहले जैसे शहर में है, तो वहाँ नियुक्ति की जाती है सरकार द्वारा और वो लोग पूजा पाठ, इबादत, अजान इत्यादि करवाते हैं। तो अगर सरकार ऐसे मामलों में अलग माने किसी धर्म विशेष के लोगों को ही चुनती है तो ये नियम वैध होगा कि अवैध? वैध। और किस अनुच्छेद से वैध होगा? अनुच्छेद 16 के किस खंड से? पाँच से। अब छः आ जाइए। अनुच्छेद 16 का जो खंड छः है, ये एक सौ तीनवा संविधान संशोधन अधिनियम 2019 में जोड़ा गया। तो फिर याद रखिए, ये कब ऐड किया गया? 103वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 में जोड़ा गया। ओबीसी, एससी और एसटी से भिन्न जो वर्ग हैं, यानी कि जनरल, ओबी पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, एससी और एसटी के बाहर जो वर्ग जा रहा है, यानी कि जनरल या सामान्य वर्ग, राज्य चाहें तो ऐसे सामान्य वर्ग को सरकारी सेवाओं में या राज्य के अधीन सेवाओं में कितना प्रतिशत सीटें रिजर्व कर सकता है? दस परसेंट। भले ही पचास परसेंट सीमा का क्या हो, उल्लंघन हो, यानी कि अब कितने रिजर्वेशन हो गया? साठ परसेंट। अब इस संविधान संशोधन को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी गई है और जल्दी ही अब फैसला आने वाला है। तो कई लोग, एक दो लोग कहे कि केस बताइए, केस है भाई, फैसला आ जाए तब तो केस बताया जाए। यानी कि आपका कह सकते हैं कि फैसला आ जाए तभी तो केस बताया जाए कि बिना फैसला आए हम केस बता दें। तो जल्दी ही फैसला आएगा। अगर सुप्रीम कोर्ट या तो वैध घोषित करेगा या अवैध।
वैध करेगा तो आपका सही माना जाएगा, दस परसेंट आपका रिजर्वेशन। अवैध घोषित करता है तो ये बना रहेगा बेयर एक्ट में, लेकिन केस नीचे लिखा रहेगा कि इस केस में उच्चतम न्यायालय ने इस प्रावधान को वाइड, लीगल भाषा में वाइड कहेंगे, शून्य घोषित कर दिया, असंवैधानिक घोषित कर दिया, वो लिखा जाएगा। तो इंतजार करिए, जिस दिन फैसला आएगा अगले दिन हम हर हाल में केस सहित यही लिखवा देंगे बेयर एक्ट पर। अब आइए एक और अनुच्छेद निकालिए, इसके साथ साथ पढ़ा जाता है क्योंकि उसमें संशोधन कराया जाएगा और तब सभी संशोधनों को एक साथ लेना है। निकालिए आपका तीन सौ नहीं तीन सौ पैंतीस है भाई, चालीस नहीं है। दो लिखिए आपका, ये निकाल लीजिए तीन सौ पैंतीस, अनुच्छेद थ्री थ्री फाइव बेयर एक्ट में निकालिए। यहाँ संशोधन भी कराना पड़ेगा आपका। देखिए आपका ये इंटरव्यू में पूछा गया है कि अनुच्छेद 16 और आपका 335 में रिलेशन क्या है। ये आपका इंटरव्यू में भी पूछा गया है और आपका सतर्क रहना है अनुच्छेद आपका 335 से। देखिए अनुच्छेद 335 और अनुच्छेद 16 में रिलेशन हल्का सा पहले देखिए। अनुच्छेद 16 ये प्रावधान करता है चार कि राज्य चाहें तो पिछड़ा, अति पिछड़ा और एससी तथा एसटी वर्ग के सदस्यों के लिए जिनका राज्य की राय में सरकारी सेवाओं में सफिशिएंट रिप्रेजेंटेशन नहीं है, आरक्षण का प्रावधान कर सकता है। अनुच्छेद 335 ये बताता है, एक बैलेंस बनाता है कि जब आप रिजर्वेशन दीजिए तो ठीक है, आप इनके हित को भी देखिए, लेकिन एक और हित देखिए कि जो राज्य की सेवाएँ हैं उसमें जो दक्षता है, कुशलता है, वह डिस्टर्ब न हो।
अर्थात रिजर्वेशन देते समय राज्य को अनुच्छेद 335 ये निर्देश भी देता है कि आप रिजर्वेशन देते समय इस बात का भी ध्यान रखिए कि जो राज्य की सेवाएँ हैं उसमें जो दक्षता होनी चाहिए, कुशलता होनी चाहिए, वह डिस्टर्ब न हो। ये न हो कि आप रिजर्वेशन के आधार पर अक्षम लोगों को आप भर्ती कर लीजिए। तमाम विवाद इस पर उत्पन्न हुए और ज़्यादातर विवाद एमबीबीएस के एडमिशन में आए और एमबीबीएस के एडमिशन में एसटी वर्ग के कुछ लोग थे जो माइनस में पाए थे नंबर। समस्या ये आई कि भाई क्राइटेरिया निर्धारित है और ये आपका मैंने बोर्ड ने कहा कि जो माइनस में नंबर पाए हैं उनका एडमिशन नहीं किया जाएगा। तो लोग सुप्रीम कोर्ट गए, फिर संविधान में संशोधन किया गया, एटी टूवा यानी कि बयासीवां संविधान संशोधन किया गया और कहा गया, अनुच्छेद 335 में अभी हम शुरू करेंगे, पहले भूमिका हो जाए, और कहा गया कि राज्य चाहें तो जो स्टैंडर्ड हैं आपका इनके लिए क्या कर सकता है, डाउन कर सकता है, और जो अर्हता अंक है कितना परसेंट, तो इनके लिए वो भी क्या कर सकता है, डाउन। जैसे कि आप बिहार देख सकते हैं, बिहार एपीओ में ही भाई जो अर्हता अंक हैं वह क्या किया गया है, डाउन। जैसे यूपी में भी है भाई, आपका इतना परसेंट आपका कम से कम नंबर पाना प्री के लिए ज़रूरी है, और एससी एसटी के लिए जो नंबर का स्टैंडर्ड है या अंक का मानक है वो क्या है, कम है, पासिंग मार्क भी पा लेंगे। तो अब ये है कि इसको चुनौती दी जा सकती है और इस आधार पर दी जा सकती है, जैसे बिहार में दी गई, भाई बिहार में भी दिया गया कि जो ये मानक निर्धारित किया गया है इससे तो हमारे रिजर्वेशन का जो मूल अधिकार है वह प्रभावित होता है, अतः हमारे मामले में मानक कम किया जाए या मानक की जो बात है वह रद्द की जाए, क्योंकि अगर मानक निर्धारित किया जाता है तो हमारे वर्ग के लोग तो पहली सीढ़ी यानी कि प्री ही क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। और सबसे अच्छा उदाहरण आप बिहार एपीओ देख सकते हैं, जहां की मानक को क्या किया गया, डाउन, और फिर से आपका माने लगभग 1500 से कुछ कम रिजल्ट निकालने पड़े।
तो अब समस्या देखिए आपका यही है कि अनुच्छेद 16 और आपका 335 में रिलेशन क्या है, तो रिलेशन यही है कि एक बैलेंस बनाता है कि आप रिजर्वेशन दीजिए, लेकिन उसी के साथ साथ भाई सरकारी सेवाएँ बाधित न हो, उसमें कुशलता और दक्षता बनी रहे, कहीं अयोग्य व्यक्ति न आ जाए, इस बात का भी राज्य क्या रखे ध्यान। एक केस आया निवेदिता जैन का और उसमें ये कहा गया कि जो अर्हता अंक है वह कम नहीं किया जा सकता। तो उसके बाद संशोधन हुआ है 335 में और राज्य चाहें तो एससी और एसटी के लिए जो स्टैंडर्ड हैं वो भी क्या कर सकता है, कम, और जो अर्हता अंक हैं, क्वालिफाइंग जो मार्क हैं, उसमें भी क्या कर सकता है, कम। जैसे ये संशोधन आया तो जो एसटी वर्ग के लोग थे एमबीबीएस में उनका एडमिशन हुआ, माइनस मार्क पाए जाने के बावजूद भी, यानी कि माइनस में वो अंक पाए थे, तब भी उनका इस आधार पर एमबीबीएस में एडमिशन हुआ। अगर वो सीटें वैकेंट रह जाती तो अगली बार जो निकलती <laughs> वैकेंसी उसमें इन सीटों को क्या किया जाता, एडजस्ट, क्योंकि कैरी फॉरवर्ड रूल भी अब क्या है, मान्य। तो देखिए आपका बेयर एक्ट की भाषा थोड़ा देखिए तब सही रहेगा भाई आपका। अब बेयर एक्ट की भाषा देखिए, पहला नियम तो ये जानिए कि बयासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुच्छेद 335 में संशोधन किया गया है और जो स्टैंडर्ड और जो क्वालिफाइंग मार्क होता है उसको राज्य चाहे तो क्या कर सकता है, डाउन। किसके लिए, एससी और एसटी के लिए। अब एक बार बेयर एक्ट देखिए, सेवाओं और पदों के लिए एससी और एसटी जनजातियों के दावे, संघ या किसी राज्य के कार्यकलाप से संबंधित सेवाओं और पदों के लिए नियुक्तियों में एससी और एसटी के सदस्यों के दावों का प्रशासन की दक्षता बनाए रखने की संगत के अनुसार ध्यान रखा जाएगा। यानी कि पहला नियम यह है कि जब आप एससी और एसटी को रिजर्वेशन दीजिए तो राज्य ये भी ध्यान रहे रखे कि प्रशासन में कुशलता बनी रहे, दक्षता बनी रहे, योग्य लोग ही लिए जाएं, अयोग्य लोग प्रशासन में न आए। इस बात का राज्य क्या रखे, ध्यान। अब समस्या ये है कि आपका अंक में क्या होगा, तो अगला देखिए आपका तत्पश्चात अब ये हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो क्वालिफाइंग अंक हैं आप डाउन नहीं कर सकते एससी एसटी के लिए। तो फिर अनुच्छेद आपका 335 में एमेंड किया गया, तो कौन सा संशोधन आया? 82वां, सन याद रखिएगा सन 2000 में। और क्या जोड़ा गया 335 में? प्रोविजो। अब प्रोविजो पर ध्यान दीजिए। परंतु इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को एससी और एसटी के पक्ष में संघ या राज्य के मामलों से संबंधित किसी वर्ग की सेवाओं या पदों के लिए परीक्षा में अहर अर्हता अंकों में शिक्षित कर शिथिल करने या आरक्षण में मूल्यांकन के मापदंड को घटाने के लिए किसी उपबंध, कोई उपबंध बनाने से निवारित नहीं करेगी, यानी कि राज्य को रोकेगी नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि राज्य चाहे तो एससी और एसटी के लिए स्टैंडर्ड भी क्या कर सकता है, डाउन, और क्या कर सकता है, जो क्वालिफाइंग मार्क हैं उसको भी क्या किया जा सकता है, डाउन। ये लिखा जा सकता है कि अगर कोई एससी एसटी वर्ग का व्यक्ति चाहे कितना भी अंक पाए उससे मतलब नहीं है, उसका एडमिशन होगा, वह सरकारी नौकरी का हकदार होगा। अब समस्या देखिए कब आएगी, जैसे बिहार एपीओ में आई थी कि रिजल्ट में एक भी जनरल का रिजल्ट नहीं आया, इसमें कोई शक नहीं है। जो जनरल का लड़का किया था, कुछ और लोग भी किए थे O B C S C S T के, उसका ही नहीं हुआ, यानी कि मुख्य याची का ही नहीं हुआ। दूसरी बात ये आई कि जो भी रिजल्ट आया है केवल बिहार के लड़के हुए हैं, उसमें बाहरी एक भी लड़का नहीं है, क्योंकि जो रिजर्वेशन दिया जाएगा वह यूपी और झारखंड के लिए तो है नहीं, केवल किसके लिए, बिहार के लिए। तो जो 1475 या छिहत्तर रिजल्ट आया है उसमें केवल और केवल बिहार के ही आपका पिछड़ा, अति पिछड़ा, एससी और एसटी के लोगों का ही रिजल्ट आया है। तो क्या राज्य स्टैंडर्ड और क्वालिफिकेशन मार्क डाउन इनके लिए कर सकता है कि नहीं कर सकता है? किसके लिए? केवल एससी और एसटी। यूपी में भी है, मैं बता दूं, जनरल और ओबीसी के लिए 40 परसेंट कम से कम अंक पाना जरूरी है और एससी एसटी के लिए 35 परसेंट, पैंतीस है ना यूपी में, यूपी में निकला पैंतीस परसेंट शायद है, यानी कि अगर पैंतीस परसेंट तो आपका अगर इसमें समस्या ये आएगी कि अगर इनकी सीटें वैकेंट हो जाती हैं, क्योंकि कोई पैंतीस परसेंट भी कवर नहीं कर पाया तो वहीं बैकलॉग का सिस्टम है, कैरी फॉरवर्ड रूल के तहत वह सीटें क्या की जाए, अगले वर्षों में भरी जाए। एक और उपाय है कि आप याचिका भी दायर कर सकते हैं कि जो ये अर्हता अंक लगाया गया है, ये मनमाना है, ये उचित नहीं है, इससे हमारे रिजर्वेशन के अधिकार पर क्या हो रहा है, अटैक, अतः इसे हटाया जाए, क्योंकि हमारे वर्ग के लोग इसके नीचे ज़्यादा आ रहे हैं। अब इसको चुनौती दी जा सकती है, इसमें यह नहीं है कि चुनौती नहीं दी जा सकती। अब कोर्ट क्या करता है, अगर चुनौती दिया जाए, वैध भी मान लिया जाए, तो बैकलॉग उपलब्ध हैं, आप जो सीटें वैकेंट हो गई हैं वह जनरल वर्ग से नहीं भरी जाएगी, अगले साल इनके लिए आपका अलग से या उसी में इस दे दिया जाएगा कि ये केवल किसके लिए है, एस सी एस टी के लिए। जे में भी ऐसा हुआ है कि अलग से आपका एस सी एस टी का लिख दिया गया कि इतनी सीटें बैकलॉग की हैं और आरक्षण के बाद उसमें लिखा रहता है। तो इस प्रकार आपका अनुच्छेद 16, एक केस और है लास्ट में, आपका एम नागराज का केस है। एम नागराज के केस में, यानी कि नागराज के केस में जो भी ये संशोधन हुए हैं, अब कौन कौन हुए हैं लास्ट में एक लाइन बताइए। पहला हमने बताया सतहत्तरवां संविधान संशोधन, दूसरा एटी वनवा, तीसरा एटी टूवा जो इसमें हुआ था 335 में, और चौथा आपका एटी फाइववा। इन चारों संविधान संशोधनों की वैलिडिटी को चुनौती नागराज के केस में दी गई और नागराज के केस में उच्चतम न्यायालय ने सभी संशोधनों को वैलिड माना, सही माना, यानी कि वैध माना। तो जो लास्ट केस है कौन सा है, नागराज का। इस प्रकार आपका जो भाई केस तो हजारों हैं, उतना बताना संभव नहीं है, लेकिन जो सात आठ दस मेन मेन केस थे उसको ही हमने केवल बताया, क्योंकि पढ़ाते समय महीनों लग जाएगा और केस ख़त्म नहीं होंगे। तो भाई पढ़ाने की भी एक सीमा है, साल भर हम संविधान नहीं चला सकते, इसलिए कुछ केस आपका जो है सैकड़ों केस दिए गए हैं, लेकिन जहाँ से लीडिंग क्वेश्चन बनता है आपका वह ज़रूर बता दिया गया। तो थोड़ा रेस्ट ले लीजिए दस बारह मिनट, दस या पंद्रह मिनट, तब आपका सीपीसी भाई शुरू करते हैं।
इसको कल अंतर बताएँगे अनुच्छेद पंद्रह और सोलह में, अंतर ही बचा है। आप लोग भी पढ़ कर आइए ताकि अंतर कुछ आप भी ज्ञान रहे आपको भी। पहले अनुच्छेद पंद्रह सोलह में अंतर बताया जाएगा, फिर अनुच्छेद पंद्रह के खंड चार और सोलह के खंड चार, दो मॉडल से बताया जाए। हाँ देख लेंगे, वो याद नहीं आ रहा है, आयोग बना था, इसको देख लेंगे।